एक जगा 0.1 और एक जगा 0.3 माइक्रो मीटर दे रखा है तो आप इन में से जो भी कोशन में हो वो कर लेना मांक सर दोनों होगा ऐसा कभी नहीं होगा अगर हुआ तो तो बेवनस मिलेगा तो आपको समझना पड़ेगा ये smallest cell है ताइज में क्या है ये smallest है छीक है फिर largest हमारे पास ostrich का egg largest क्या है ostrich एक bird होती है ostrich उसका egg largest cell है तो आपको ये समझना पड़ेगा कि size जो है काफी vary होता है प्रो केरियोटिक cell, smallest cell, largest cell उसके अलावा यू केरियोटिक cell में हमारे पास जो size है न बिटा यू केरियोटिक cell में 10 से 20 micrometer होता है और RBC थोड़े छोटे होते है RBC में size size micrometer होता है तो अगर आप देखो RBC बैक्टीरिया से तो बड़ा है है कि नहीं? हाँ सरा पर एक छोटा cell होता है clear है कि नहीं बताओ? सोचो सोचो तो ये चीज़ क्या हो गई? हमारे पास size हो गया ये चीज़ क्या हो गई? size हो गया clear है कि नहीं बताओ? अब आप देखो जरा हम लोग लिख भी रहे हैं इस बाप को कि cell में different size, shape, activities smallest 0.3 दे रखा है कहीं पर 0.1 भी लिखा है 3 से 5 या 2 से 5 micrometer largest is austri check RBC 7 micrometer का है मैंने unit आपको पहले ही बता दी micrometer, millimeter, ये unit चीज़ होती है उसके बाद nerve cells are the sum of the longest cell चीक है? और ये क्या होते है? disc shape, ये सारी चीज़े हैं आगे देखो बिटा ये एक एक दे रखे हैं जैसे bacteria यहाँ 1 से 2 दे रखा है और वहाँ लिखा है 3 से 5 तो हम 2 से 5 micrometer ले सकते है PPL लो यहाँ 0.1 लिखा है राइट अप में 0.3 इसलिए हमने दोनों लिख दिया अच्छा, eukaryotic cell 10 से 20 clear है? और virus जो है virus जो है देख लो कितना चोटा है 0.02 देख रो, 0.1 वाइरस बहुत छोटा होता है ठीक है वाइरस पर cell नहीं है न इसलिए smallest cell PPL लोगा ठीक है अब हमने ये भी बोला था बिटा यहाँ देखो हमने बोला है कि shape भी variable होती है आपके NCRT ने shape का एक पूरा chart दिया हुआ सर उसे याद करना है क्या उसे mass the following का question आ सकता है अगर question आएगा तो mass the following का question आ सकता है तो आपके NCRT ने एक diagram दिया है ये उन्होंने कहा है कि RBC जो है उसकी location अगर देखेंगे तो blood है और वो round और by concave है round का मतलब होता उपर से देखोगे ऐसा दिखेगा side से देखोगे तो ऐसा दिखेगा उपर से देखोगे मतलब इसी चीज को उपर से देखोगे तो round दिखेगा तो ऐसा size है WBC irregular होता है इर्रेगूलर का मतलब होता है ये भी blood में मिलेगा ये भी किस में मिलेगा और irregular मतलब shape fix नहीं होती अब ये जो है बेटा हमारे पास columnar epithelium ये कहां मिलती है ये intestine में मिल रही है हाना आपके intestine में मिल रही है elementary के नाल में nerve cell brain में मिल रहे है तो इसकी क्या long long मतलब लंबे cells है देखो लंबे और narrow पतले brain में long cells है और branching होती है देखो ये branch है यहां पर आप देख पा रहे हो neurons में ये branch है और ये किसके columnar epithelium के cells होगे लंबे फिर tracheids कहां मिलते हैं xylem में मिलेंगे और लंबे cells होते हैं ऐसे मेजोफिल cell कैसे होते हैं गोल इस तरीके से होते हैं ग्राउंड ओवल तो ये कहां होंगे leaf में ये कहां होंगे leaf तो ये location बता दी ये इनकी shape हो गई shape कैसे आ सकता है match the following का question आएगा अगर आया तो match the following का question आएगा clear तो हम क्या कोई वो देख सकते हैं हाँ देख सकते हैं देखो shape पे हमारे पास कुछ है यहां पे आपको दिखाने के लिए चीक है एक सकंड देंगे बस आप देख सकते हो ये RBC की shape है चीक है WBC अलगलग type के होते हैं हाना उनकी shape fix नहीं होती हाना columnar epithelium ये देखो के intestine में होगा आप देख सकते हो intestine में हाना यहां columnar epithelium देख रो कैसे self shape है nerve cell brain में होंगे या spinal cord में भी होंगे और कैसे होंगे आप देखो ये देखो branch ऐसे फिर tracheids है हमारे पास ये देखो xylem के अंदर हैंगे ऐसे देखेंगे, clear है, तो यह हमारे पास क्या दे रखिए हैं, shapes दे रखिए, तो इन shapes को आप कर सकते हो, ठीक है, आगे हम चल रहे हैं बिटा, आगे चल रहे हैं, हमने overview वाला topic लगबग complete किया है, आप देख सकते हो, यहाँ पर भी वो cheek cell की बात कर रहा है, microscope में हम observe कर रहे है onion की peel और human के cheek cells, यहाँ से निकाल रहे हैं, ठीक है, delimiting structure किसकी बात करीए है, membrane की, और वो किसमें हो रहा है, cheek cells में, human cheek cells, और उसमें क्या है, मेरे पास, peel में मेरे पास क्या present, अच्छा, दोनों में nucleus present है, जो membrane bound, ठीक है, अब क्या लिख रहा है, cells that have membrane bound nuclei है, called eukaryotic, और जिसमे वो membrane नहीं है, उसको हम क्या बोलेंगे, prokaryotic cell बोलेंगे, क्या इतनी चीज़ समझ में आ रही है, सही है सर, आगे चलें, यह NCIT आप rate करो के बताओ, अब यहाँ कहा रहा है, arena of cellular activities, मतलब क्या हुआ, cytoplasm वो जगा है, जहां पर cellular activities होती है, ठीक है, तो अब हमने क्या किया है एक तरीके से आपका overview वाला topic complete किया, यहाँ पर हमने क्या छोड़ा अभी cell theory जो हम last में पढ़ेंगे, ठीक है, चलिए, आगे चलेंगे, और आज हम लोग बात करेंगे पहले, अब हम बात करेंगे बिटा, prokaryotic cell की, ठीक है, prokaryotic cell की कुछ basic feature समझेंगे, आपको पता है, तो basic feature अगर मैं बोलू, सबसे पहला feature क्या है, they lack membrane bound nucleus, ऐसा कोई nucleus नहीं होता, membrane bound nucleus नहीं होता, prokaryotic cell में membrane bound nucleus नहीं होता, इनका size स्थोटा होता है, youkaryotic cell से, size smaller than youkaryotic cell, अगर मैं आपसे बात करूँ कि यार, कितने time में यह divide करते हैं, आपकी anxiety ने class 12, जब आप जाओगे, आप पड़ोगे class 12 में, तो आपकी anxiety बताती है, कि 20 मिनट में E. coli का cell दुगना हो जाता है, ठीक है, तो यह fast multiply करते हैं, यह क्या करते हैं, fast multiply करते हैं, fast multiply करते हैं, मेरी बात समझो, यह तेज multiply करते हैं, then, क्या, eukaryotic cell के comparison, clear है, और अगर मैं आपको इनके कुछ examples बताऊं, देखो, मेरी बात समझना ध्यान से, example of prokaryotic cell, for example, जैसे मैं आप से कहता हूँ, ध्यान से सुने बिटा, मैं आप से कहता हूँ, कि मालो मैं आपको कोई example दे रहा हूँ, इसका मालो remote का, तो यह remote LG का हो सकता है, यह remote आपका, तो इसके basic feature होंगे, इनमें buttons होंगे, यह सारा, ऐसे ही prokaryotic cell, एक cell है, जिसमें कुछ features होते हैं, पर उसके भी example होंगे न, तो prokaryotic cell का जो example है, उसमें हमारे पास bacteria आते हैं, उसमें आते हैं हमारे पास bacteria, bacteria में एक main bacteria होता है, जिसे true bacteria कहते है, वो होता है, यू bacteria, यू bacteria का मतलब होता है, true bacteria, इसके अंदर आते है, mycoplasma, और क्या आता है बेटा, एक खास तरह के bacteria आ नाम blue, green, algae भी होता है, तो हमने कहा कि bacteria के अंदर यू bacteria आ सकते हैं, और क्या आ सकते हैं, आर्की बेक्टीरिया, इन सब में, इन सब में basically कैसा cell होगा, prokaryotic cell होगा, आर्की बेक्टीरिया का एक उधारन है, मिथेन मनाने वाले बेक्टीरिया, मिथेनो जन, तो हमने आपको य अर्गेनिजम आते हैं, जो भी आते हैं, वो बेक्टीरिया है, वो चाहिए यू bacteria हो, चाहिए आर्की बेक्टीरिया हो, यू bacteria true bacteria को कहते हैं, सचा bacteria, मतलब proper तरह का, इसके अलावा मेरे पास एक E कोलाई भी आ सकता है, मिथेनोजन किस में आएगा, आर्की, कुछ पुराने बेक्टीरिया आये थे, उन्हें हम आर्की बेक्टीरिया कहते हैं, clear है के नहीं बताओ, clear है जल्दी बताओ, सोचो, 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 हाँ, अब मैं आपको बताता हूँ बेटा, shape को लेके, ध्यान से जुनेंगे, बेक्टीरिया की हमारे पास कुछ shapes भी होती हैं, अगर shape ऐसी है, गोल है, जिससे spherical कह रहे हैं, इसको हम कहते हैं, कोकस, तूसरा, rod shape, rod shape, इसको कहेंगे bacillus, तीसरा, comma shape, comma shape, ऐसा, उसको कहेंगे vibrio, porth, pyrillium, ऐसा, ठीक है, spyrillium, यह हो गया, तो यह अलग-लग तरह है कि यह कैसा हो गया, बिटा, ऐसा shape का हो गया, comma shape हो गया, spiral होता है spyrillium, अब देखो, कई बार क्या होता है, यह जो spherical होते हैं, यह दो होते हैं, यह chain बना लेते हैं, अगर chain बनाएंगे, तो chain of cocus को कहते है streptococcus, strepto का मतलब होता है chain, और किसकी chain है, cocus की, फिर मेरे पास दो आ गए, ऐसे दो, इसको कहेंगे diplococcus, क्या बोलेंगे बिटा, diplococcus, आपको समझ में आ रही है, clear है, कई बार क्या होता, cocus जो होता है, ऐसे बंच, गुच्छा बना लेता है, गुच्छा समझ में आता ह जैसे grapes, इसको कहते है, staphylococcus, तो यहां से आपको क्या-क्या ध्यान रखना है, बिटा, बैक्टीरिया की चार टाइप की shapes मिलती है, उनमें most common bacillus है, तब से common कौन सी है bacillus, clear है, तो हमने बैक्टीरिया के बारे में क्या-क्या बताया, सुने ध्यान से, सबसे पहले, उसमें वेल-डिफाइन न्यूक्लियस नहीं होता, छोटा साइज होता है, यू किरियोटिक से हमने पढ़ा, दो से पांच माइक्रो मीटर, यू किरियोटिक से दस से बीस माइक्रो मीटर, ये तेज मल्टिप्लाई करते हैं, इनके कुछ examples हैं, इनकी चार तरह की shape है, spherical, goal, focus, rod shape, bacill और spirulium ऐसा होता है, spiral, spiral मतलब इस तरीके से, clear है, तो ये shape हो गई बैक्टिरिया की, अब क्या करना है बिटा, आप क्या करना हमें, देखो क्योंकि हम topic पढ़ रहे हैं, प्रो किरियोटिक सेल, तो हमें प्रो किरियोटिक सेल की एक-एक detail जाननी है, एक-एक detail जाननी है, तो ह blue green algae, जिसे cyanobacteria कहते हैं, ये भी आजाता है, इसमें mycoplasma आजाता है, PPLO आजाता है, मैंने methanogen भी बता दिये, they are generally छोटे होते हैं, और तेजी से multiply काते हैं, इनकी shape और size अलग-लग होते हैं, shape में bacillus, cocus, vibrio, cocus और spirulium, चीक है, NCRT कहती है कि basic structure सारे prokaryotic cell का लगबग एक जैसा होता है, कुछ minor differences होते हैं, अलके-अलके difference होते हैं, पर basic structure क्या होता है, लगबग same होता है, तलिए बिटा, अब हम लोग क्या बात करेंगे, prokaryotic cell की discussion पढ़ने वाले हैं, तो सबसे पहले क्या करो, एक prokaryotic cell का structure draw करते हैं, ठीक है, properly एक prokaryotic cell का क्या करते हैं, structure draw करते हैं, तो चलिए start कर लेते हैं, तो हम क्या करेंगे, बिटा, एक prokaryotic cell का structure draw करेंगे, यह हमने एक cell wall बना रखी है, हना हमने क्या किया हुआ है, एक properly हमने एक cell wall बना रखी है, और हम लोग properly prokaryotic cell का structure draw करने वाले हैं, चीक है, तो सही है और हमारे पास एक और बहार स्ट्रक्चर है ये तो ये तीन लेयर आपको दिखेंगे एक नॉर्मल प्रो किरियोटिक सेल में इन तीनों को मिला कर हमें कॉमन नेम देते हैं सेल एन्वलप इसमें सबसे बहार ये होता है जिसे हम कहते हैं गलाइको कैलिक्स क्या हम पढ़ रहे हैं प्रो किरियोटिक सेल का स्ट्रक्चर ये हमारे पास सेल वॉल है और ये जो इसके अंदर है ये इस इस सेल मेंब्रेन देखो हमारे पास ये जो है इसको सेल वॉल कह रहे हैं और ये जो है इसको कह रहे हैं सेल मेंब्रेन तीनों को मिलाकर हमें एक common नाम देते हैं इन तीनों को these all three is known as cell envelope cell envelope जो है यह procreotic cell में एक बहारी परत है तीन चीजों की मिलकी बनी है कलाइको कहले एक cell wall और हमारे पास third है मेरे पास cell membrane outer to inner move कर रहे हैं हम कैसे जा रहे हैं outer to inner जा रहे हैं अब आते हैं बेटा यहां पर यहां पर हमें दिखेगा कि जो cell membrane होती है वो कहीं कहीं पर इस तरीके से fold हो जाती है और उस पर enzyme लग जाती है यह जो अंदर की तरफ folding है इस structure को हम नाम देते हैं mesozomes इस पर enzyme लग जाते हैं यह fourth structure हो गया कुछ bacterial cell में यह जो cell membrane है यह जो cell membrane है यह बहुत ज़ादा fald हो कर उस पर pigments लग जाते हैं उस पर क्या ठेच हो जाते हैं pigments इस तरीके से pigments लग जाते हैं तो pigment पे color होता है बेटा pigment पे क्या होता है? color होता है हमारे पास क्या नाम देते हैं क्रोमेटो फोर देते हैं क्या नाम देते हैं क्रोमेटो फोर देते हैं क्रोमा का मतलब गलर फोर का मतलब लगा होना बियरिंग ये बायो में पड़ो गया तो क्रोमेटो फोर क्या होता इस पे पिगमेंट होते हैं ये फोर स्ट्रक्चन ब्रिया यह दिक्स्त हो गया